नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है। न्यूज बुलेटिन के स्पॉन्सर हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं प्रमुख सुर्खियों पर। हाईकोर्ट ने लगाई नगर परिषद चुनाव पर रोक, बक्सर का चुनाव रद्द। पानी की टंकी बनाने वाली फैक्ट्री में लगी आग, लाखों का नुकसान। बारिश से सहम गए लोग, हालांकि पंडालों को नहीं पहुंचा है नुकसान। नवमी पर घरों में हुआ हवन पूजन, जगह जगह कन्या भोज का आयोजन। भूमि पूजन के साथ प्रारंभ होगा श्री राम कर्मभूमि न्यास का यज्ञ अभियान। जदयू का आरोप, भाजपा की वजह से टल गए नगर परिषद के चुनाव। बसही में देवी जागरण का आयोजन, राजपुर विधायक ने किया उद्घाटन। बलिया में जलभरी के साथ लक्ष्मी नारायण महायज्ञ का आगाज। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं एलन सोली, चर्च मार्केट पुरानी कचहरी के सामने कपड़ों की खरीद पर मिल रही आकर्षक छूट। कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल, गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। पहली सुर्खी नगर परिषद चुनाव को लेकर के है। आरक्षण रोस्टर को दी गई चुनौती के मामले में हाई कोर्ट ने आज 4 अक्टूबर को अपना फैसला सुना दिया। इसमें तत्काल अति पिछड़ा, पिछड़ा एवं ओबीसी के आरक्षण को लेकर जारी रोस्टर को देखते हुए मुख्य पार्षद और उप मुख्य पार्षद के चुनाव पर रोक लगा दी गई है। इस आशय का फैसला मुख्य न्यायाधीश संजय करोल ने आज सुनाया। इसको देखते हुए बक्सर नगर परिषद के चुनाव स्थगित हो गए हैं, क्योंकि यहां मुख्य पार्षद और उप मुख्य पार्षद दोनों पद अति पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए आरक्षित थे। हालांकि चौसा का मुख्य पार्षद पद सामान्य महिला एवं ब्रह्मपुर का सामान्य महिला के लिए है। वहां के चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग क्या निर्देश जारी करता है, यह आने वाले समय में पता चलेगा। बुलेटिन की दूसरी प्रमुख सुर्खी है, पानी की टंकी बनाने वाली फैक्ट्री में बीती रात सोमवार की रात आग लग गई। यह फैक्ट्री ग्राम बलुआ जो किटपुरा के नज़दीक स्थित है, मुफस्सिल थाना क्षेत्र अंतर्गत आती है। बीती रात यहां लगी भीषण आग में करोड़ों रुपए की संपत्ति जल गई है। सूचना के अनुसार वहां रखे सिलेंडर जब रात के वक्त फट रहे थे तो तीन किलोमीटर के इलाके में सिलेंडर फटने की आवाज़ सुनी गई।
आज मंगलवार की सुबह जब मीडिया के लोग पहुँचे तो फैक्ट्री के अंदर का नज़ारा कुछ ऐसा था, सब कुछ जल गया था। हालाँकि टीन की शेड की बनी इस फैक्ट्री में लोग मौजूद नहीं थे। दुर्गा पूजा को लेकर अवकाश चल रहा था। सभी कारीगर और लोग वहाँ से अपने घरों को गए थे। बातचीत के क्रम में फैक्ट्री के संचालक ने बताया, लगभग डेढ़ करोड़ रुपए की संपत्ति का नुकसान हुआ है। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, बारिश आज मंगलवार की दोपहर नगर में शुरू हो गई। झमाझम हुई इस बारिश से पूजा का मजा थोड़ा सा किरकिरा सा हो गया है। हालाँकि पंडालों को बहुत नुकसान नहीं हुआ है। नगर में बारिश कुछ हिस्सों में बहुत हल्की हुई, लेकिन कुछ इलाकों में बारिश तेज थी। सूचना के अनुसार पूजा समिति के सदस्यों ने प्रतिमाओं को जैसे तैसे अथक प्रयास कर बचा लिया है। हालाँकि इससे सजावट और अन्य बाजार में सजी दुक, फुटपाथी दुकानों को भी परेशानी झेलनी पड़ी है। इस वजह से यह जो नज़ारा आप देख रहे हैं दोपहर के वक्त, हमें एक सुधी पाठक अशोक कुमार सिंह ने ज्योति चौक से भेजी है। वहाँ का नज़ारा आप देख रहे हैं और कितनी बारिश हुई, इससे क्या नुकसान हुआ, उसका आकलन भी कर सकते हैं। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, आज मंगलवार को नवमी की तिथि थी। घरों में हवन पूजन हुआ, जगह जगह कन्या पूजन का कार्यक्रम भी आयोजित हुआ। यह नज़ारा पुलिस लाइन के समीप स्थित काल रात्रि नवदुर्गा धाम मंदिर का है। यहाँ सैकड़ों की संख्या में छोटी बच्चियों को भोजन कराया गया, उनका पूजन किया गया। हिंदू धर्म रीति रिवाज में आज छोटी बच्चियों की पूजन करने का विधान है। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, श्री राम कर्मभूमि न्यास द्वारा सात नवंबर से पंद्रह नवंबर तक बक्सर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। इस दौरान लक्ष्मी नारायण यज्ञ से लेकर वामनेश्वर श्री राम कर्मभूमि तीर्थ क्षेत्र में महाकुंभ सह अंतर्राष्ट्रीय संत समागम का आयोजन भी किया गया है। यह कार्य विजयादशमी के दिन भूमि पूजन के साथ प्रारंभ हो जाएगा, यज्ञ की तैयारी शुरू हो जाएगी। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, जदयू ने नगर परिषद चुनाव टल जाने को लेकर भाजपा पर आरोप लगाए हैं। हालाँकि यह फैसला हाईकोर्ट की तरफ से आया है, लेकिन जदयू के मुख्य प्रवक्ता प्रेम कुशवाहा ने अपना वीडियो बयान जारी करते हुए कहा, यह भाजपा की सोची समझी साजिश का नतीजा है, इसी वजह से नगर परिषद चुनाव पर ब्रेक लग गया है।
केंद्र की सरकार और भारतीय जनता पार्टी के द्वारा के मिली भगत के कारण यह बिहार का चुनाव रोकने का जो प्रयास हुआ है, इस पर जो है हम खेद जताते हैं और यह जो है बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। और आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव में निश्चित रूप से देश की जनता जो है भारतीय जनता पार्टी को केंद्र की सत्ता से बेदखल करने का काम जो है निश्चित रूप से करेगी। प्रेम कुशवाहा, जिला मुख्य प्रवक्ता, जनता दल यू बक्सर।
बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, राजपुर प्रखंड के बसही गांव में बीते दिन देवी जागरण का आयोजन हुआ, जिसका शुभारंभ राजपुर के विधायक विश्वनाथ राम ने किया। मुखिया प्रतिनिधि राजेश कुमार द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में जिले भर से पहुंचे कलाकारों ने देवी गीत गाए और लोगों का मनोरंजन किया। नवरात्र को लेकर यह कार्यक्रम बसही में बीते दिन आयोजित किया गया था। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, आज मंगलवार को लक्ष्मी नारायण महायज्ञ जो बलिया में पूज्य जीयर स्वामी जी के नेतृत्व में आयोजित है, आज उसकी जलभरी हुई। पाँच अक्टूबर को अरणि मंथन के साथ यहाँ यज्ञ भी प्रारंभ हो जाएगा। लक्ष्मी नारायण महायज्ञ पाँच दिनों तक चलता है। जीयर स्वामी जी द्वारा आयोजित इस महायज्ञ में बक्सर, बलिया, गाजीपुर, आरा, सासाराम, कैमूर अनेक जिलों से श्रद्धालु भक्त पहुंच रहे हैं। लक्ष्मी नारायण यज्ञ पाँच दिनों तक चलता है। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें, बलिया से छह किलोमीटर दूर जनेश्वर सेतु के किनारे अप्रोच मार्ग पर यह यज्ञ मंडप जो आप यहाँ विशाल यज्ञ मंडप देख रहे हैं, इसी में यह लक्ष्मी नारायण यज्ञ संपन्न होना है। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं Buxar Khabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।